नमस्कार साथियों, आज हम बौद्ध दर्शन की इस वीडियो श्रृंखला में उनके अनात्मवाद पर चर्चा करेंगे। भारतीय दर्शन में आत्मा एक महत्वपूर्ण तत्व है, जिस पर सभी दार्शनिक संप्रदायों ने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। आत्मा के बारे में ये सामान्य अवधारणा है कि आत्मा शरीर से पृथक एक अस्तित्व का अलग रूप है और सभी भारतीय दर्शन, जिसमें अधिकांश भारतीय दर्शन ये मानते हैं कि आत्मा एक नित्य, शाश्वत और अमर तत्व है। हमारा शरीर तो नष्ट होता है, किंतु आत्मा कभी नष्ट नहीं होती। मृत्यु केवल शरीर की होती है, आत्मा केवल शरीर को बदलती है। शरीर आत्मा के लिए एक पिंजरा माना गया है, चोला माना गया है, वस्त्र माना गया है और मृत्यु की अवस्था में सिर्फ इतना होता है कि आत्मा अपने चोले को, अपने वस्त्र को छोड़ देती है और उस शरीर के जर्जर या क्षय हो जाने पर उस शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर को धारण करती है। जैसा कि गीता में कहा गया है कि शरीर ठीक उसी प्रकार एक शरीर छोड़कर दूसरा शरीर धारण करती है, जिस प्रकार हम पुराने वस्त्र छोड़कर नए वस्त्रों को धारण करते हैं। तो इस अर्थ में भारतीय दर्शन में आत्मा को एक वस्त्र या चोला माना गया है, जिसे आत्मा बदलती रहती है और यह श्रृंखला तब तक चलती जाती है जब तक आत्मा इस जन्म मरण के चक्र से मुक्त होकर इससे बाहर नहीं निकल जाता। जब तक शरीर मोक्ष, शरीर जब तक नहीं छूटता, जब तक आत्मा अपने वास्तविक स्वरूप को नहीं पा लेती। ये जो हमने बात की, आत्मा के जो सामान्य स्वरूप की बात है, वो सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, वेदांत, मीमांसा और जैन दर्शन, इन सभी दर्शन जो हैं इसमें सहमत है कि आत्मा का जो आवागमन है वो निरंतर चलता रहता है। आत्मा एक नित्य सत्ता है, वो कभी समाप्त नहीं होती। तो जो प्राचीन नौ संप्रदाय हैं उनमें से चार्वाक और बौद्ध, बस दो ही दर्शन संप्रदाय ऐसे हैं जो इस नित्य आत्मा के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करते।
ये दोनों ही नहीं मानते कि आत्मा किसी अजर अमर अस्तित्व को कहा गया है। वो ऐसे किसी नित्य आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार ही नहीं करते। इसी कारण बौद्ध दर्शन अनात्मवादी या निरात्मवादी कहलाता है। वस्तुतः बात यह है कि अजर अमर आत्मा की कामना भी बौद्ध दर्शन के अनुसार एक काम, कामना ही है और जिसका निषेध आवश्यक है। किसी भी प्रकार की कामना से बौद्ध दर्शन जो है वो दूर रहने का उपदेश करता है। तो यदि हम अमर आत्मा की कामना करते हैं तो बौद्ध दर्शन ये मानता है कि वो भी एक कामना ही है और इसका निषेध किया जाना चाहिए, इसको छोड़ना आवश्यक है। मैं आज हूँ और भविष्य में भी बना रहूँ, ये अनंत काल तक मानव के जीवित रहने की जो आकांक्षा है ये बहुत पुरानी है। ये पता नहीं कब से मानव मस्तिष्क में ये घर बनाए बैठी है कि मुझे बहुत बहुत लंबा जीना है। हमारे भारतीय संस्कृति के जो प्रमुख आशीर्वाद है उसमें जीते रहो का आशीर्वाद भी एक महत्वपूर्ण आशीर्वाद है जो सामान्यतः मुँह से निकल जाता है। कोई कहे कि कोई वंदन करे, चरण छुए तो मुख से ही निकलता है बड़ों के, जीते रहो, यानी मरने की बात ही मत करो। लेकिन बौद्ध दर्शन ये मानता है कि अनंत काल तक जीने की जो कामना है इससे अहंकार उत्पन्न होता है और अहंकार से राग और द्वेष का जन्म होता है। और यदि इसके विपरीत जो चीज़ें हमें क्षणिकता और आत्मविहीनता की ओर ले जाती हैं उन चीज़ों से व्यक्ति दुखी नहीं होता। यदि हम मान के चलें कि ये तो नष्ट प्राय ही है, ये नष्ट तो होके रहेगी, हम उसकी नित्यता की जब कामना ही नहीं करते, हम ये मान के चलते हैं कि इसका अस्तित्व क्षणिकता से भरा है, क्षण भंगुर है ये वस्तु है, तो फिर दुख तिरोहित हो जाता है, फिर दुख समाप्त हो जाता है। जैसे धम्मपद में बुद्ध कहते हैं कि जो व्यक्ति समस्त चेतन तथा अचेतन चीज़ों को अनित्य, दुखपूर्ण और आत्मविहीन समझ लेता है, वह दुख से उद्वेलित नहीं होता। दुख से उद्वेलित कब होता है व्यक्ति? जब मान ले कि ये है, ये मेरा है, ये सदैव रहे, और फिर जब खो जाता है, छिन जाता है, तो दुख होता है। जिसको हम मान के चलते हैं कि ये मेरे पास ही रहेगा सदैव, कोई इसको ले नहीं सकता, और वो जब जाता है हाथ से, छिटकता है, तो दुख होता है। तो यदि समस्त चेतन अचेतन वस्तुओं को हम अनित्य ही मान लें दुखपूर्ण मान लें, आत्मविहीन मान लें, तो फिर उस व्यक्ति को कोई दुख कंपायमान नहीं कर सकता, कोई दुख उसे डावाडोल नहीं कर सकता। और बुद्ध ये भी कहते हैं कि जिस आत्मा को किसी ने देखा ही नहीं है, उसकी कामना ही कैसे करते हो आप? उसकी कामना निरर्थक है, व्यर्थ है। आपने कभी देखा, आपने कभी जाना? तो जिसको देखा न जाना न समझा, उसकी कामना कैसे कर रहे हो? उसकी कामना तो ऐसे है जैसे स्वप्न में देखी किसी स्त्री से आपको विवाह हो जाए और अब पूरा जीवन लगा दें कि उसको मैं पाके रहूँगा, वो है ही नहीं। मन में ही कोई रमणी, कोई महिला, कोई चित्र हम बना लें और ये सनक दिमाग में पालने के उसको पाके रहना है, आप कैसे पाओगे? वो है ही नहीं। तो बुद्ध कहते हैं कि उस वस्तु के पीछे जिसका अस्तित्व है ही नहीं, उसकी कामना करके सिर्फ दुख ही पा सकता है व्यक्ति। इसलिए ऐसी कामनाओं को छोड़ें। बुद्ध चूंकि मध्यम मार्गी हैं, तो एक तरफ विषयों की लीनता है तो दूसरी ओर अज्ञात आत्मा की लीनता है। या तो हम किसी भौतिक वस्तु में लगे रहते हैं कि बस वो पाना है, धन पा लिया, वो पा लिया, मकान, जमीनें, गाड़ियाँ, संपत्ति, स्वर्ण आभूषण। एक तरफ अज्ञात आत्मा की लीनता है, या फिर हम आत्मा के पीछे लगे रहते हैं, इसका विकास करना है, इसका वो करना है, इसको अमर बनाना है। तो बुद्ध के अनुसार हमें इन दोनों के मध्य के राज मध्य के राजमार्ग को अपनाना चाहिए, जो निर्वाण का पथ है, और इन दोनों के मध्य से ही गुजरकर, इन दोनों के मध्य से ही निकलकर निर्वाण को प्राप्त किया जा सकता है। फिर कुछ लोग कहते हैं कि ये जो कहते हैं मैं क्या हूं, मैं, तो यदि आत्मा नहीं है तो जिसे हम मैं कहते हैं, मैं के रूप में अनुभूत करते हैं, वह क्या है? मैं ये तो मान के चलता हूं मैं हूं, तो जो मैं हूं, मैं करता हूं, मैं देखता हूं, मैं जाऊंगा, मैं समझूंगा, तो वो कौन है, वह क्या है? तो बौद्ध दर्शन के अनुसार मैं केवल मात्र मानसिक अनुभव मात्र है, जो प्रत्यक्ष गोचर मानस प्रवृत्तियों का पुंज है। हम जो भी प्रत्यक्ष करते हैं उन प्रवृत्तियों का एक गुच्छा मात्र है, समूह मात्र है।
यह अस्थायी शरीर और मन का संकलन मात्र है। मन तथा मानसिक प्रवृत्तियों को नाम और अस्थायी शरीर को रूप भी कहा जाता है। तो इस तरह से आत्मा को नाम रूपात्मक कहा गया है। तो जो भी हमारी मानसिक प्रवृत्तियाँ हैं, वो तो कहलाती हैं नाम। और जो हमारे भौतिक हिस्सा है, जो शरीर है, वो कहलाता है रूप। तो आत्मा इन दोनों का प्लस है, नाम प्लस रूप, यानी नाम रूप। इसलिए आत्मा जो है, वो नाम रूपात्मक है, यानी कि शरीर और मानसिक प्रवृत्तियों का गुच्छा, ये मिलके आत्मा बनते हैं। तो नाम रूपात्मक जो आत्मा है, उसको पंच स्कंदों का भी समूह कहा गया है। नाम रूपात्मक जो आत्मा है, उसे पंच स्कंद यानी पाँच चीज़ों का एक ग्रुप, समूह कहा गया है। अब हम इन पंच स्कंदों पर थोड़ा संक्षेप में हम चर्चा करेंगे। पंच स्कंदों में सबसे पहला स्कंद है रूप स्कंद। रूप स्कंद के अंतर्गत हमारा ये जो भौतिक शरीर है, जो छुआ जा सकता है, देखा जा सकता है, यह आता है। और ये भौतिक शरीर जिससे बनता है वह रूप स्कंद है। तो इसमें चार महाभूत हैं, वो मिलकर हमारे इस रूप स्कंद के अंतर्गत हमारा शरीर बनता है। और पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, इन चार महाभूतों से उत्पन्न शरीर जो है वो ये कहलाता है। तो रूप स्कंद के अंदर चार चीज़ें आई, पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु, और इन महाभूतों से हमारा जो शरीर है वो उत्पन्न होता है। ये हमारा रूप स्कंद होता है। दूसरा है वेदना स्कंद। वेदनाएँ मस्तिष्क में होती हैं, मन में होती हैं। तो सुख, दुख, घृणा, क्रोध, इच्छा, कामना, वासना, तो जो भी मानसिक प्रवृत्तियाँ हैं हमारी, वो सारी की सारी वेदना स्कंद के अंतर्गत आती है। हम किसी को देखते हैं, मित्र को, तो जो मन में आह्लाद या आनंद आता है, हम किसी शत्रु को देखते हैं तो मन में जो क्रोध भड़कता है, ये सारी की सारी वेदना स्कंद के अंतर्गत आती है। तो जो भी सुख दुख और मानसिक अनुभूतियां हैं वो सारी वेदना स्कंद की कैटेगरी में है। तीसरा है संज्ञा स्कंद। हम जब भी किसी वस्तु के साक्षात्कार करते हैं तो उसे संज्ञा स्कंद कहते हैं।
संज्ञा का जो मुख्य कार्य है वो है किसी भी वस्तु की पहचान करना। इसे हम प्रत्यक्ष करते हैं, हम किसी वस्तु को देखते हैं, उसको पहचान लेते हैं, तो ये संज्ञा के अंतर्गत आता है। यानी जब इंद्रियाँ किसी वस्तु से कनेक्ट होती है तो वह संज्ञा की स्थिति होती है और इसे संज्ञा स्कंद कहा जाता है। तो जिससे भी साक्षात हो हम, चाहे किसी भी इंद्रिय से, तो वह संज्ञा स्कंद कहलाती है। हम आँख से कुछ देखें तो वो साक्षात्कार है, यदि हम किसी की गंध लें तो वो साक्षात्कार है, हम किसी को छू के अनुभव करें तो वो भी साक्षात्कार ही है। तो इंद्रियों से हम जो भी जानते हैं वो सारा का सारा संज्ञा के अंतर्गत आता है। अगला है संस्कार स्कंद। अब संज्ञा से संस्कार का जन्म होता है, यानी हम किसी चीज़ का अनुभव करते हैं तो उससे एक स्मृति बन जाती है अनुभव की और उसकी धारणा बनती है, तो ये हमारा संस्कार स्कंद कहलाता है। हमने कभी किसी विशेष प्रकार की मिठाई को खा के देखा तो हमें उसकी स्मृति है, हम पुनः उसको कभी कहीं देखें तो हमें पता चल जाएगा कि इसमें किस तरह का स्वाद है। तो हमें याद रहता है कि हमने उस जगह पे ये किया था, उस जगह पे ये चीज़ खाई थी, उस जगह पे ये चीज़ देखी थी। तो वो जो स्मृति है देखने के बाद जो मन में रह जाती है वो संस्कार स्कंद कहलाती है। पांचवा है विज्ञान स्कंद। बाह्य वस्तु की चेतना और अहम की चेतना विज्ञान स्कंद है। बाकी जो वस्तु हैं मूल रूप से चेतना की जो लहरें हैं वही विज्ञान है। तो बाह्य वस्तु की चेतना और अहम की चेतना, यानी कि बाहर भी वस्तु हम देखते हैं, हमें पता है कि ये है, हमें उनकी चेतना है। मैं जानता हूँ कि मेरे सामने ये दरवाज़ा है, मेरे सामने ये टेबल रखा है, मुझे ज्ञात है, मुझे चेतना है। ठीक उसी प्रकार मैं हूँ, मुझे अपना ज्ञान है, मेरे होने का भान है, ये कहलाता है विज्ञान स्कंद। तो इस तरह से रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार और विज्ञान, बौद्ध दर्शन के अनुसार व्यक्ति इन पाँच स्कंदों का ही योग है तथा इसे ही बौद्ध दर्शन में आत्मा कहा गया है। तो इन पाँच स्कंदों से निर्मित शरीर को बौद्ध दर्शन माना गया है। इसे इतर किसी भी प्रकार की आत्मा को उन्होंने स्वीकार नहीं किया है। इसमें रूप है, वेदना है, संज्ञा है, संस्कार है और विज्ञान है। तो इन पाँच स्कंदों का जो प्लस है, इन पाँच स्कंदों का जो योग है, वो ही आत्मा कहा गया है।
अब इसमें आत्मा के विषय में मिलिंद और नागसेन का एक संवाद है। मिलिंद एक राजा है और नागसेन एक बौद्ध प्रसिद्ध संन्यासी हैं। इनका जो आपसी संवाद है उसका उतना ही महत्व है बौद्ध दर्शन में जितना महाभारत में कृष्ण और अर्जुन का संवाद माना गया है। तो आत्मा जो है, वह पंच स्कंदों का योग मात्र कैसे हो सकती है, इसको समझाने के लिए बौद्ध दर्शन में यवन राजा मिलिंद और बौद्ध मुनि नागसेन के बीच एक संवाद को बतलाया जाता है, जिससे इस पूरी बात पर बड़ा अच्छा प्रकाश पड़ता है। कथा कुछ इस प्रकार से है कि एक बार राजा मिलिंद जैन मुनि, बौद्ध मुनि नागसेन के पास आत्मतत्व की जिज्ञासा से पहुँचे। यानी वो जानना चाहते थे कि आत्मतत्व क्या है। ये जिज्ञासा लेकर वो नागसेन के पास पहुँचे। तो नागसेन ने ये कहा कि कोई स्थायी जीवात्मा नहीं होती। तो ये जानकर मिलिंद जो है वो नागसेन से पूछते हैं कि तब वह कौन है जो नागसेन कहा जाता है? क्या ये जो केश हैं ये नागसेन हैं? क्या ये नाखून, दांत, अंगुलियाँ, त्वचा, मांस, मज्जा, ये कान, ये स्नायु जाल, क्या ये इनमें से कोई है या ये सब नागसेन है या कोई इनमें से एक है? क्या ये अंगुली नागसेन है या इन सब का जोड़ है जो नागसेन है? तो फिर नागसेन ने एक प्रश्न किया वापस राजा मिलिंद से कि आप यहाँ पे मेरे आश्रम तक आए, किस प्रकार से आए, किस साधन से आए? तो राजा ने कहा कि मैं रथ पे आया हूँ। तो नागसेन ने कहा कि क्या ध्वजा रथ है, क्या उसके पहिए रथ है, क्या उसमें जो दंड लगा है वो रथ है, क्या घोड़े की जो रस्सियाँ हैं वो रथ है, क्या वो धुरी है वो रथ है, जो सारथी के हाथ में लगाम है क्या वो रथ है, क्या उसके हाथ में चाबुक है क्या वो रथ है? तो राजा हर बार ना करता रहा, नहीं ये रथ नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं। तो फिर नागसेन ने कहा कि इसका मतलब यह हुआ कि रथ इन सब का संग है, संघात है, जोड़ है। केवल व्यवहार के लिए इसे रथ की संज्ञा दी गई है।
ठीक इसी तरह आत्मा की कोई वास्तविक सत्ता नहीं है। पंच स्कंदों का जो समूह है, व्यवहार मात्र के लिए उसे आत्मा कह दिया जाता है। वास्तव में आत्मा नाम की कोई एक इकाई नहीं है। जैसे रथ, धुरी, पहिया, चक्र, दंड, ध्वजा, इन सब का योग है। आत्मा भी पंच स्कंदों का योग मात्र है और कुछ नहीं। आत्मा अनित्य है। तो पंच स्कंदों के इस समूह को बौद्ध दर्शन में अनित्य कहा गया है, क्योंकि प्रत्येक जो स्कंद है, चाहे वो नाम हो, रूप हो, विज्ञान हो, संज्ञा हो, संस्कार हो या विज्ञान हो, ये सभी के सभी अनित्य हैं। और बौद्ध दर्शन मानता है कि प्रत्येक वस्तु प्रतिक्षण परिणाम को प्राप्त हो रही है, परिवर्तनशील है प्रतिक्षण। यहाँ पे कोई भी दो वस्तुएँ दो क्षण में कभी भी समान रहती, एक क्षण में कुछ है, उसके अगले क्षण में कुछ और है, और उसके पहले क्षण में वो कुछ और थी। भूत, वर्तमान, भविष्य, इन तीनों क्षणों में वस्तु कभी एक समान रहती नहीं है। प्रत्येक वस्तु के समान आत्मा भी ठीक ऐसे ही अनित्य है और परिवर्तनशील है। वो भी किसी एक क्षण में अलग होती है, किसी दूसरे क्षण में अलग हो जाती है। केवल जो हमारे विचारों की जो संतान प्रवाह है, एक बहती हुई जल धारा के समान लगातार चलने वाला विचार को प्रवाह ही हमारे भीतर चलता रहता है। एक चलती नदी है आत्मा, और वो केवल हमारे विचारों का प्रवाह है। एक आता है, दूसरा आता है, एक आता है, दूसरा आता है। यूँ लगता है कि कोई एक नित्य हम नदी को देख रहे हैं, लेकिन नदी कभी नित्य नहीं होती, उसका पानी कभी समान नहीं रहता, वो सदैव बहता रहता है। एक नदी में जैसे पाश्चात्य दार्शनिक कहा है कि हम कभी एक ही नदी में दो बार स्नान नहीं कर सकते, क्योंकि जिस समय हमने पहली बार स्नान किया वो पानी कब का बह चुका, पुनः हम उसमें कभी नहीं जा सकते। अब कर्म फल और पुनर्जन्म की व्याख्या बड़ी कठिन हो जाती है इसमें। तो बौद्ध दर्शन में यद्यपि आत्मा को अनित्य माना गया है, किंतु कर्म फल के सिद्धांत और पुनर्जन्म में उनमें विश्वास प्रकट किया गया है। आत्मा को नहीं नित्य माना, अनित्य है, प्रतिक्षण भिन्न है, किंतु कर्म फल का सिद्धांत और पुनर्जन्म को माना गया है। तो फिर प्रश्न होता है कि यदि आत्मा अनित्य है और प्रत्येक वस्तु क्षण भंगुर है, तब कर्म के फल भी क्या तुरंत बन के समाप्त नहीं हो जाएँगे? कर्म के फल भी तो क्षण भर के ही रहेंगे। सब कुछ क्षणिक है तो कर्म फल भी क्षणिक होने चाहिए। तो फिर जो स्वयं अनित्य है, जो आत्मा ही अनित्य है, उसका पुनर्जन्म कैसे संभव है? कैसे मान लें हम कि उसका पुनर्जन्म होगा?
तो बौद्ध दर्शन कहता है कि पुनर्जन्म का हमारा जो अर्थ है वो आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में जाना नहीं है। ये कोई आत्मा की यात्रा नहीं है कि ये पहला शरीर ये, फिर इसके बाद वो, फिर उसके बाद वो। वो कहते हैं कि हम तो मानते हैं कि विज्ञानों की जो अविच्छिन्न प्रवाह की निरंतरता है वही पुनर्जन्म है। मृत्यु का अर्थ एक विज्ञान या विचार का प्रवाह समाप्त होना है और पुनर्जन्म का अर्थ है इस विज्ञान प्रवाह का नए शरीर में निरंतर कायम रहना। तो जो वैचारिक प्रवाह है वो बदलता नहीं, वो चलता रहता है। तो जिस जैसे उदाहरण देते हैं कि जिस प्रकार से हम एक दीपक से दूसरा दीपक जला देते हैं, उसी तरह हमारे विज्ञान और हमारे कर्म फल एक जीवन से दूसरे जीवन में पहुँचते रहते हैं। इसके लिए वो कहते हैं किसी नित्य आत्मा की सत्ता को स्वीकार करने की आवश्यकता नहीं है। अब इस बात की थोड़ी आलोचना होती है। तो पहली बात है कि बौद्ध दर्शन के आत्मा से कुछ कड़ी आलोचना दार्शनिकों की है। तो पहली है, यदि आत्मा नहीं है तो यह कौन कहता है कि आत्मा नहीं है? शंकराचार्य कहते हैं, आत्मा का निराकरण करने वाला ही अपने अस्तित्व की सिद्धि करता है। क्योंकि यदि आत्मा है ही नहीं तो कौन कह रहा है कि आत्मा नहीं है? तो हम अगर निषेध भी करें तो उससे भी अस्तित्व ही सिद्ध होता है कि वो कोई करने वाला है, और जब करने वाला कोई है तो इसका मतलब उसका अस्तित्व है। दूसरा है, सब कुछ परिवर्तनशील है, यह ज्ञान तब तक संभव नहीं है जब तक कि अपरिवर्तनशील आत्मा न हो। क्योंकि अगर सब कुछ बदल रहा है ये मान लिया, लेकिन कोई रुक कर उनको अनुभूत करने वाली अपरिवर्तनशील सत्ता कोई ना हो, अपरिवर्तनशील कोई तत्व ना हो, तब तक कोई ज्ञान ही संभव नहीं। तीसरा है, कर्म का सिद्धांत, स्मृति, प्रतिभिज्ञा आदि की व्याख्या बिना स्थायी आत्मा के समुचित रूप से संभव ही नहीं है। आप स्मृति को मानते हो, मुझे कल जो किया, बरसों पहले किया, बचपन में हमने जो किया उसी घटनाएं याद है। तो हम किसी वस्तु को जैसे पहचानते हैं, तो इनकी व्याख्या कभी भी एक स्थायी आत्मा को माने बिना संभव ही नहीं है। आप अगर आत्मा खत्म हो गई, वो जो थी समाप्त हो गई, तो फिर उसे याद कैसे है कि अब क्या करना है? उसे कैसे आज से छः साल पहले की बात कैसे याद रहेगी, क्योंकि वो तो करोड़ों बार जन्म ले चुका है। तो इसकी व्याख्या पॉसिबल नहीं है। फिर यदि आत्मा नहीं है तो निर्वाण का भी कोई अर्थ नहीं रह जाता, क्योंकि आत्मा के मुक्ति हेतु ही तो निर्वाण की प्राप्ति होती है।
इन सब आलोचनाओं के बाद भी इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते कि बौद्ध दर्शन में बुद्ध के बाद अनात्मवाद को बहुत बल मिला। नागार्जुन जो बहुत बड़े विचारक हुए बाद में, जिन्होंने शून्यवाद सिद्धांत की स्थापना की, वो कहते हैं कि आत्मा की स्वतंत्र सत्ता मानने पर ही स्वयं के साथ रागात्मक तथा अन्य के साथ द्वेषात्मकता का जन्म हो जाता है। तो राग द्वेष में बन जाने पर ही सब प्रकार के दोष उत्पन्न होते हैं। तो इस तरह से इन दोषों के उत्पन्न होने के कारण आत्मदृष्टि है, इसलिए आत्मदृष्टि को छोड़ देना ही अधिक उचित है, ताकि हम राग और द्वेष के इस जंजाल से मुक्त होकर निर्वाण की प्राप्ति कर सकें। इसलिए बुद्ध ने ये कड़ाई से प्रयास किया कि हम अमर आत्मा, नित्य आत्मा, इन सब वस्तुओं को छोड़ के निर्वाण के पथ पर आगे बढ़ें। बौद्ध कवि माथचेट बुद्ध की प्रशस्ति में लिखते हैं, जब तक मन साहंकार है, आवागमन का चक्र मिट ही नहीं सकता। मन में यदि अहंकार है तो आवागमन तो रहेगा भाई। जब तक आत्मदृष्टि है, हृदय से अहंकार नहीं मिटता। भगवान इस जगत में आपसे बढ़कर कोई अन्य अनात्मवादी उपदेष्टा नहीं है। आप उपदेशित मार्ग अनात्मवाद के अतिरिक्त और कोई शांति का मार्ग है ही नहीं। आज हम इतनी बात करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।